जी नमस्कार, स्वागत आप सभी का adhyayan mantra के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम Rohit Vaidwan, आप हैशटैग बच्चा पार्टी, कुल मिलाकर adhyayan mantra. तो एक वैकेंसी है जिसका नाम स्पेशल एडुकेटर है, आप ये जानते हैं, ये आपके लिए आई है जो जो इसको फॉर्म को भरना चाहता है और जो जो इस वीडियो को देखेगा। तो DSSSB 2023 में इसका नोटिफिकेशन निकालता है। इससे पहले वाला नोटिफिकेशन आया था 2021 में, जिसका एग्जाम होता 2022 में। तो उस दौरान में कुछ बीच में एग्जाम पैटर्न में बदलाव हुआ, जो आप हम जानेंगे। कुछ पुरानी वीडियोस अगर आप देखेंगे तो उसमें पैटर्न अलग बताया गया है according to that time that time अभी कुछ अलग है। तो आज हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं वैकेंसी कितनी है, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, क्या होगा इसका क्वालिफाइंग क्राइटेरिया, साथ साथ में आप जानेंगे कि किताबें आप कौन सी बेस्ट पढ़ सकते हैं और सबसे बड़ी बात क्या ना पढ़ें ये भी बताएंगे, क्योंकि एग्जाम एक बेहतर एग्जाम होता है, आप इंतजार करते हैं और अगर देखेंगे तो कॉम्पिटिशन धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि नॉर्मल बीएड से अब जो बच्चा शिफ्ट हो रहा है वो स्पेशल बीएड की तरफ हो रहा है। तो इसकी जानकारी को जरा आराम से चेक देखिए। जब आप इस वैकेंसी की बात करते हैं तो फिलहाल जो इसे निकालने वाला बोर्ड है वो क्या है, DSSSB। तो DSSSB ने टीजीटी की जो ग्रेजुएट टीचर वाली निकाली है ये वाली, तो इसमें स्पेशल एजुकेशन जो है, जिसे आप एडुकेशन भी बोलते हैं, टीचर की वैकेंसी है। जहां पर अगर आप देखेंगे तो कुल मिलाकर वैकेंसीज है 581। 581 के लिए जो फॉर्म शुरू होंगे फिल करना वो 17 अगस्त से होगा और अंतिम तारीख होगी 15 सितंबर। लगभग लगभग एक महीना लगेगा। ऑनलाइन मोड होगा, उसके अलावा कोई भी एक्सेप्टेड नहीं होगा। तो ऑनलाइन फॉर्म ही आपको क्या करना है, फिल करना है। इस बेसिक इन्फॉर्मेशन के अलावा तो इस एग्जाम का जो एग्जाम पैटर्न होता है वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, जिसमें कुल मिलाकर आपके सामने 100 और 100 200 क्वेश्चन देखने मिलते हैं, जिसमें एक आपका होता है पार्ट वन और दूसरा होता है पार्ट टू। पार्ट वन और पार्ट टू में से कौन सा क्वालिफाइंग होगा और कौन सा नहीं है हम आगे जिक्र करेंगे। बट इन 200 सवालों के लिए आपको जो समय बोर्ड देता है वो देता है 120 मिनट। तो लगभग लगभग आ जाएंगे तो 33 से 36 सेकंड के आसपास मिलता है आपको। ये क्यों मैंने बताया, क्योंकि आपके सामने अगर डिवाइड करेंगे तो एक परिस्थिति आती है, लेकिन आप अगर इसे लेके चलेंगे तो कुछ क्वेश्चन आसान कुछ मुश्किल, तो मैंने सारा अंदाजा लगा के आपको टाइम बताया। अब इस एग्जाम में एक निगेटिव मार्किंग है 0.25, मतलब 0.25। अगर आपने कोई भी चार सवाल गलत करते हैं, चार सवाल गलत, उसके बाद जो आपका एक जो राइट वाला आंसर था वो भी क्या हो जाएगा, माइनस में चला जाएगा। तो इसका मतलब संभल के रहिएगा एग्जाम में, निगेटिव मार्किंग से बच के रहना। इसके बाद अगर आप देखेंगे इस एग्जाम में तो इस एग्जाम के इस पैटर्न में आपके सामने जो इंटरव्यू है वो नॉट एप्लीकेबल, मतलब नहीं होगा। आप रिटन एग्जाम क्लियर करिएगा और आपका क्या हो जाएगा, सिलेक्शन। देखिए हर चीज़ को पढ़ने का एक तरीका होता है, वो जरूर समझिएगा कि आपको इस एग्जाम में क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है यहाँ। तो इसके बाद इसमें एग्जाम की जो लैंग्वेज होती है बाइलिंगुअल, लेकिन अगर आप स्पेशल एजुकेशन में जाके देखेंगे तो वहाँ की जो भाषा है वो आपको हिंदी में कम ही समझ में आएगी। वो आपको अगर विजुअलाइजेशन चाक्षुषीकरण लिखा होगा तो आपको इंग्लिश ज़्यादा आसान पड़ेगा, हिंदी थोड़ा सा मुश्किल। इसलिए स्पेशल एजुकेशन के मैक्सिमम नोट्स और जो क्लासेस हैं वो आपको इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल होती है। और मैं भी आपसे बोलूँगा कि कोशिश करिएगा इंग्लिश मीडियम में भी पढ़िएगा, क्योंकि शब्द बड़े अटपटे से होते हैं।
क्वालिफाइंग जो मार्क्स है वो 40 परसेंट। अभी तक अगर आप पुराना देखेंगे तो क्वालिफाइंग था 40 परसेंट, बट अब आप ध्यान रखिएगा आपके पास जो आपका पार्ट वन है वो पार्ट वन आपका नोट क्वालिफाइंग वाला है। नोट क्वालिफाइंग का मतलब क्या होगा कि अगर आप इसमें कोई भी मैक्सिमम या मिनिमम नंबर का कोई भी नहीं लिखा, बट अगर आप जा रहे हैं पार्ट टू अपना सब्जेक्ट वाला, तो पार्ट टू में आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना क्या है जरूरी। मतलब यहाँ कि यहाँ सौ में से आप कितने ले रहे हैं ये मायने नहीं रखता, लेकिन यहाँ सौ में से आपको चालीस नंबर लाने ही लाने हैं। और चालीस नंबर इस जो मैं बता रहा हूँ जनरल कैटेगरी के लिए, बाकी के लिए जो रिजर्वेशन होता है उसी आधार पर आता है। तो चलिए एक बार अगर आगे बढ़ते हैं तो आपके सामने क्या है, तो नो क्वालिफाइंग मार्क्स का मतलब है कि इंग्लिश आपके सामने, हिंदी आपके सामने, मैथ्स आपके सामने, रीजनिंग और ये क्या है जीए जनरल अवेयरनेस। तो यहाँ पर जो ट्वेंटी मार्क्स हैं आप भी इस क्राइटेरिया को मिनिमम और मैक्सिमम में अपने दिमाग में लेके चलना, जितने ज़्यादा मार्क्स होंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। तो अगर आप मिनिमम हिंदी में, इंग्लिश में नॉर्मली बच्चा क्या करता है बारह से लेके सोलह के बीच में ले आता है। अगर हिंदी में आप जाएंगे तो हिंदी में मुझे लगता है आप पंद्रह से लेकर अट्ठारह आराम से लेके आ जाएंगे। रहा मैथ, मैथ को थोड़ा कम मान लेते हैं नौ से लेके बारह के बीच में। रीजनिंग जो मान लेते हैं वो अट्ठारह और हो सकता है उन्नीस भी ले आए। रीजनिंग लगभग बच्चा सारे करने लगा। और जीए वाला क्राइटेरिया आप मिनिमम आप दस मान लीजिएगा और मैक्सिमम क्या है तेरह या फिर क्या है चौदह। तो अगर ये एरिया आप लेके आते हैं तो आप अपना आप को सिक्योर कर लेते हैं। बट मैंने जैसे बताया नो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं तो नोट क्वालिफाइंग, तो इसमें अगर आप किसी के जीरो भी आ जाते हैं तो इसमें कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। बस आपको ये देखना है कि आप मैक्सिमम फिर कहाँ ले आए, अपने पार्ट टू में ले आए, क्योंकि पार्ट टू क्वालिफाई भी करना है। और अगर आप क्वालिफाई करेंगे और नॉर्मलाइजेशन वाली बात होती है तो इस वजह से टीजीटी में नॉर्मलाइजेशन क्योंकि दो तीन शिफ्ट होता है तो इतना ज़्यादा बढ़ता भी नहीं है। यहाँ अगर इस बात को थोड़ा सा और देखें तो जो सेकंड पार्ट है वो हमारा क्या है फोर्टी परसेंट क्वालिफाइंग। इसमें जो जनरल साइकोलॉजी है उससे क्वेश्चन आते हैं फैक्ट वाले। याद रखना पेडागोजी के क्वेश्चंस कम आते हैं, पेडागोजी के क्वेश्चन मतलब पेडागोजिकल फैक्ट के क्वेश्चन कम आते हैं। अदरवाइज जो लर्निंग डिसेबिलिटी है या फिर आरसीआई है, इससे आपके पेपर में समझ लीजिएगा फोर्टी परसेंट के आसपास मार्क, क्योंकि नॉर्मल आप देखेंगे तो हमारी ट्वेंटी वन डिसेबिलिटीज होती हैं, लेकिन अभी तक जितने भी एग्जाम आए हैं वो सेवन डिसेबिलिटीज से रिलेटेड आए हैं लास्ट ईयर तक। क्योंकि अगर आप देखेंगे पीडब्ल्यूडी के साथ तो ये सातों आ जाते हैं, आरपीडब्ल्यूडी के जो बातें हैं वो अभी तक सारे के सारे उससे नहीं, बट हम ये नहीं कहेंगे कि आएंगे नहीं, आपको पढ़नी क्या है ट्वेंटी वन डिसेबिलिटी है पूरा। इसके अलावा एजुकेशनल साइकोलॉजी जो पिछली बार भी बढ़ गया था, तो इसका मतलब अगर आप इसे देख के चलेंगे तो ये भी आपका क्या आ जाता है लगभग लगभग चालीस परसेंट। तो दोनों का सिनेरियो आपको नॉर्मल जो टीजीटी वाला बच्चा होता है, जो पीआरटी वाला बच्चा, उससे ज़्यादा पढ़ना होता है, याद है, क्योंकि आपको जनरल भी पढ़ना होता है और साथ साथ में आपको क्या पढ़ना होता है स्पेशल वाला भी। इसके अलावा जो सीडीपी है वो भी मान के चलिएगा कि दस से पंद्रह के आसपास आ जाती है, और यहाँ पर आपके सामने पाँच परसेंट जनरल साइकोलॉजी फैक्ट वाले क्वेश्चन भी। तो कुल हंड्रेड परसेंट का सिनेरियो अगर देखेंगे तो आप इसमें कुछ भी नहीं छोड़ सकते। आपको फैक्ट बेस भी पढ़ना होता है, चाइल्ड साइकोलॉजी भी पढ़नी होती है, आपको अपना आरसीआई का भी पढ़ना होता है, साथ साथ में आप जो स्पेशल जो पढ़ते हैं वो भी सारा का सारा।
अब इसके अलावा अगर हम बात करते चलते हैं तो जो बुक्स है, अगर आप देखिए बुक्स तो बहुत सारी है, लेकिन अगर आप ये देखें ये हमारा बुक्स था जो पिछली बार का था जिसमें हमने तीन हज़ार प्लस क्वेश्चन डाले थे। और अगर आप इसे चेक करना चाहते हैं तो इसकी पीडीएफ भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर है, वहाँ जब आप देखेंगे तो जो क्वेश्चंस आए थे उस क्वेश्चंस में से लगभग लगभग 73% के आसपास इसमें से मिल गए थे। मैं ये नहीं बोल रहा कि भाई 90 मिला इतना नहीं, 70 मतलब करीबन करीबन तिहत्तर क्वेश्चन के आसपास आपको इसमें से देखने को मिल गए थे। तो पेपर यहीं से पास हुआ, तीन हज़ार क्वेश्चन में से 73। अब ये देखिएगा इसका सिनेरियो अगर देखें सात छंग बयालीस, सात सौ उनचास, इस तरह सात चौक अट्ठाईस, तो लगभग लगभग वन फोर के आसपास अगर जाएंगे इस तरह, वन फोर नहीं मतलब वन फोर्टी के आसपास जाएंगे तो बहुत एक लंबा सिनेरियो मिलेगा, उसको आप रख देते हैं साइड में। बट इतना याद रखिएगा ये भी बुक अभी हम क्या कर रहे हैं, इसकी एक न्यू बुक आपके सामने आ जाएगी, उसका लिंक बहुत जल्दी दे दिया जाएगा। न्यू बुक में हम क्या दे रहे हैं आपको, थ्योरी भी दे रहे हैं और साथ साथ में T H E O R Y है ना, थ्योरी भी दे रहे हैं, प्लस में क्या है पी वाई क्यू भी दे रहे हैं, प्लस में क्या है इसमें कुछ नए क्वेश्चंस भी होंगे और कुछ फैक्ट बेस्ड जानकारी होगी। तो इसका नया लिंक आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप बात जर्नल बुक्स की करते हैं तो देखिए जर्नल में तो आप जो भी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर पढ़ सकते हैं। अदरवाइज हम ये कहें कि एसएससी लेवल का पढ़ना है तो बिल्कुल नहीं पढ़ना, दिमाग में रखना, क्योंकि अगर आप एसएससी वाला पढ़ रहे हैं तो आपका दिमाग खराब ही होगा। आप मैथ पढ़ेंगे, रीजनिंग पढ़ेंगे ना, उतना लेवल नहीं जाना है। क्यों नहीं जाना? क्योंकि वो क्वालिफाइंग ही नहीं है। तो इसलिए अगर पिछली जर्नल की देखें तो देखिए 81 वाला, इसका मतलब अगर मैं ये कहूँ कि सेकंड पार्ट 40 आ जाएगा तो इसका मतलब फर्स्ट पार्ट में अगर आप 40 भी ले आते हैं तो यहाँ से इसका मतलब आप क्या है ऑलमोस्ट क्लियर दें। बट क्योंकि एग्जाम में थोड़ा कंपटीशन बढ़ गया तो अगर बढ़ेगा भी तो आप मान के चले पाँच या दस नंबर के आसपास बढ़ेगा, हंड्रेड के आसपास ही रहेगा, हंड्रेड से ऊपर नहीं जाता टीजीटी में। ये लास्ट ईयर की जो कट ऑफ थी मैं आपके साथ जो दो हज़ार इक्कीस वाला पेपर था जिसका रिजल्ट दो हज़ार बाईस में आया था, ये याद रखिएगा, ठीक है जी। उसमें अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपके सामने आता है, मैंने लिख दिया ये वाला जो नोटिफिकेशन लास्ट था, ओबीसी सत्तर के आसपास, एससी साठ के आसपास, एसटी बासठ के आसपास, इस तरह। इसके अलावा अगर हम बात करने की शुरू करेंगे माइंड सेट और टारगेट क्या होना है आपका। देखो माइंड सेट रखो पूरा क्या है एक सौ चालीस प्लस का, क्योंकि जो आप चाहते हैं वो हमेशा मिलता नहीं, ये सब जानते हैं। हम कोशिश करेंगे कि मेरा और आपका माइंड सेट रहे कि हम एक सौ चालीस प्लस के आसपास जाएं, बट स्टिल ये याद रखिएगा हंड्रेड से नीचे तो सोचना ही नहीं। अब आप सोचोगे हंड्रेड का तो आपके सत्तर आ जाएंगे, अगर एक सौ चालीस सोचोगे और चालीस कम भी आ गए तो इसका मतलब फिर भी क्या हो गए। तो ये माइंड सेट माइंड सेट याद रखिएगा। तो अगर मैं ये लेके चलता हूं कि जो मेरा जर्नल पेपर है तो जर्नल पेपर में मैं अपने स्कोर को लेके चलता हूं फिफ्टी प्लस या सिक्सटी पे, है ना। तो इसका मतलब है तो फिफ्टी प्लस या फिर क्या है सिक्सटी। और अगर मेरा पार्ट टू है तो पार्ट टू में भी अगर मैं अपने साथ ले लेता हूं फिफ्टी प्लस या फिर क्या है सिक्सटी, तो मेरे बच्चे आप एक सौ चालीस नहीं पहुंचे तो आप कितना पहुंच गए, एक सौ बीस तो पहुंच गए। और एक सौ बीस प्लस अगर आप आते हैं तो आप क्लियर कर जाएंगे, बेफिक्र रहना। अब थोड़ी सी और मेहनत कर दोगे तो जर्नल वाले को अगर जाओगे थोड़ा सा साठ और सत्तर कर देना, और इसमें भी थोड़ी सी मेहनत कर दोगे तो इसमें साठ आ गए ना। तो इतना मुश्किल नहीं है ये एरिया, आप इसे बड़े आराम से क्वालिफाइंग और बड़े आराम से क्रैक कर सकते हो, बस आपको मेहनत करनी है लगातार। अब इस मेहनत को अगर लगातार करेंगे तो आपके लिए हमारा जो सपोर्ट होगा उससे पहले daily target, daily target one practice set, one practice set इसका मतलब जो आपका जनरल पार्ट है उसका एक प्रैक्टिस सेट, चाहे हिंदी का अलग करो, इंग्लिश का अलग करो, जीए का अलग करो, रीजनिंग का अलग करो, रीजनिंग का अलग, मैथ का, इनके ना अलग अलग सेट करना। अभी पूरे शुरुआत में स्टार्टिंग करना 20-20 के यहाँ से, एक दिन 20 का ये, एक दिन ही, मतलब हफ्ते में 5 टेस्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब 20 20 20 वाले एक साथ 100 वाला मत करना, क्योंकि उससे ना इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा आपका। इंटरेस्ट क्यों खत्म हो गया, आप 100 कर नहीं पाओगे, आपको लगा अरे यार। तो पहले क्या करना है अपने को, एक दिन में एक सेट करना है, चाहे तो हिंदी का चाहे इंग्लिश, सेट बना लेना, अपना एक शेड्यूल बना लेना कि भाई मेरे को मंडे में क्या करना है, हिंदी करना है, ट्यूसडे में इंग्लिश करना है, वेंसडे में ये करना है, थर्सडे में ये करना है, फ्राइडे में ये। एक बात याद रखना, मैं तो रीजनिंग कभी साथ मत करना और हिंदी इंग्लिश साथ मत करना। तो करना क्या, अगर मैं बताऊं तो पहले दिन अगर हिंदी कर रहे हो तो हिंदी आसान हो जाएगा, तो मुश्किल ले लो दूसरे दिन मैथ। तीसरे दिन अगर जाओगे तो तीसरे दिन क्या कर लेना, जीए कर लेना। और अगर जीए कर लोगे तो चौथे दिन अगर जाओगे तो चौथे दिन अपना क्या करेंगे, रीजनिंग, रीजनिंग इंटरेस्ट डेवलप करेगा। और पांचवें दिन अपना क्या ले लेना, इंग्लिश। बाकी ये आपको जैसा सुटेबल हो अपने हिसाब से करेगा, मैंने सिर्फ आपको एक बताया। अब देखो 5 दिन अगर ये कर लोगे तो 2 दिन बचे, 2 दिन में जो सैटरडे और संडे होगा, उस सैटरडे और संडे में से ना हर 15 दिन में, अभी ना करना, हर 15 दिन में एक कंप्लीट 100 मार्क्स का क्या करना, पार्ट 2 का करना। कितना, हर 15 दिन में एक सेट करना। हर दिन का हर सैटरडे संडे करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। पहले अपने आप को जैसे कहते हैं स्टेमिना बनाना, वो तैयार करो। उसके बाद अगर आगे जाओगे तो आगे जाके आपके साथ हमारा क्या सपोर्ट होगा, हमारा सपोर्ट होगा कि हम आपको इससे रिलेटेड जो जानकारी होगी हम अपने टेलीग्राम चैनल जिसका नाम क्या है adhyayan mantra, ऑलरेडी आप उसे कर चुके हैं सब्सक्राइब, अगर नहीं किया तो कर लीजिएगा यहाँ। और उसके अलावा यूट्यूब पर तो हमारी तरफ से आपको जो पीडीएफ्स हैं, जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ मिलती रहेंगी और जो क्लासेज हैं वो आपको यहाँ मिलते रहेंगे, उसकी टेंशन ना लीजिएगा बिल्कुल भी। साथ साथ में जुड़ सकते हैं आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज के साथ, जिसका आपको कंप्लीट स्पेशल एजुकेटर का जो कोर्स मिला है वो लाइव प्लस वीडियो कोर्सेज में, लाइव मतलब जो न्यू वाला है, वीडियो वाला जिसमें ऑलरेडी कोर्स हो चुका है, तो आप इसके साथ जुड़ सकते हैं। अब ये आपको कहाँ मिलेगा, ये आपको मिलेगा कहाँ पर, adhyayan mantra के कनेक्टेड ऐप पर। आप यहाँ जाएंगे। बाकी अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो बस इतना ही आपसे दरखास्त है। अगर फिर भी आपको कुछ कमी लगे या कोई जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, मैं आपसे जरूर उसके कोशिश करेंगे उस इन्फॉर्मेशन को भी आप तक पहुंचाने की। तो जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। मेरा नाम Rohit Vaidwan है। आशा करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन सिस्टमेटिक तरीके से और अच्छे तरीके से पता चले होगी। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिएगा, ध्यान रखिएगा। जय हिंद।